Hello students, welcome to physics classes. Class first year physics के वेक्टर एनालिसिस चैप्टर के इस लेक्चर में आज RELATIVE VELOCITY सापेक्षिक वेग के बारे में जानेंगे। तो RELATIVE VELOCITY है क्या? जैसे आप सपोज कर लीजिए कि जो है ट्रेन में सफ़र कर रहे हैं, आपकी ट्रेन और बगल में एक ट्रेन जो है सेम डायरेक्शन में अगर जा रही है तो क्या फील करते हैं आप? ये देखते हैं कि जैसे लगता है कि स्पीड जो है घटी हुई दूसरे के रेस्पेक्ट में आपकी गाड़ी की स्पीड घटी हुई लगती है। लेकिन अगर वही गाड़ी अगर आपके जाने के विपरीत दिशा में जा रही हो तो लगता है कि गाड़ी बहुत ही तेज़ी से जो है एक दूसरे को क्रॉस करते हैं। तो इसका मतलब है कि जब कोई वस्तु, एक वस्तु जो है दूसरे वस्तु के सापेक्ष, एक वस्तु का दूसरे वस्तु के सापेक्ष जो सापेक्ष वेग होता है, पहली वस्तु की दूसरी वस्तु के सापेक्ष स्थिति परिवर्तन की समय दर के बराबर होता है। यानी हम इसे दिखाते कैसे हैं कि जैसे ये लिखा गया है वी ए बी, तो इसका मतलब ये है कि velocity of object A with respect to B. पहला ये दिखाता है कि इसका हम फाइंड कर रहे हैं और दूसरा ये दिखाता है कि इसके सापेक्ष हम निकाल रहे हैं। तो V A B stands for velocity of object A with respect to object B, यानी वस्तु ए का वस्तु बी या वेग बी के सापेक्ष। तो इस तरह से आप कह सकते हैं कि V A B equals to V A vector V A minus vector V B और equals to X A vector X A minus vector X B upon T. तो यही ऊपर कहा गया था कि पहली वस्तु की दूसरी वस्तु के सापेक्ष स्थिति परिवर्तन means X A minus X B, ये स्थिति परिवर्तन और की समय दर अर्थात समय के साथ भाग हो गया। तो V A B equals to हो गया V A minus V B equals to vector X A minus vector X B upon T. इसी तरह से दूसरे ऑब्जेक्ट के लिए जो हम दिखा रहे हैं यहां पर V B A, vector V B A means velocity of object B with respect to A. यहां पर ए का बी के सापेक्ष था, अब यहां पर बी का ए के सापेक्ष है। तो वस्तु बी का वेग ए के सापेक्ष, तो हम इसको V B A equals to V B minus V A vector के साथ, तो इक्वल्स टू हो गया। अगर हम स्थिति, अ, परिवर्तन के रूप में अगर इसको लिखें तो x vector X B minus vector X A upon T.
अब इसके जो है अलग-अलग केसेस हैं, उन केसेस को आप देखें यहाँ पर कि जब दोनों वस्तुएँ समान दिशा में गतिशील हों, दोनों वस्तुएँ जो है समान दिशा में गतिशील हो, जैसे ए और बी की बात हम कर रहे हैं, तो ए जो है इस दिशा में आगे की तरफ वेक्टर भी ए वेग से जो है जा रही है, बी ये जो है उसी दिशा में भी बी वेग से जा रही है। अब यहाँ पर केस ये होगा कि जब दोनों वस्तुएँ समान वेगों से गतिमान हैं, दोनों का वेग जो है समान है, तो जब दोनों का वेग समान है तो V A B means velocity of A with respect to B, V A B equals to V A minus V B. अब मैग्नीट्यूड में वी ए और वी बी क्या है, दोनों बराबर हैं, तो इक्वल्स टू हो गया जीरो। इसी तरह से V B A equals to V B minus V A, यहाँ पर भी वी बी और वी ए के मैग्नीट्यूड जो वेक्टर के मैग्नीट्यूड है वो सेम है, तो इक्वल्स टू हो गया जीरो। तो यहाँ पे आप ये कह सकते हैं कि दोनों वस्तुओं का एक दूसरे के सापेक्ष वेग शून्य होगा, जो सापेक्षिक वेग होगा दोनों वस्तुओं का एक दूसरे के सापेक्ष शून्य होगा। अगर हम इसे पोजीशन टाइम ग्राफ से अगर दिखाएँ तो देखें एक्स एक्सिस पर हमने समय को दिखाया है टी को, और वाई एक्सिस पर डिस्टेंस यानी पोजीशन को दिखाया है। ये एक्स ए पोजीशन पर जो है ये ए स्टार्टिंग में था, अब ये कांस्टेंट स्पीड से चल रहा है, तो ये देखिए इस दिशा में आगे की तरफ ये बढ़ता जाएगा। ये एक्स बी, यहाँ पर इसकी जो पोजीशन है वह है एक्स बी, तो एक्स बी अब यहाँ पर ऑब्जेक्ट बी जो है आगे की तरफ कांस्टेंट स्पीड से जा रहा है। इसका मतलब ये हो गया कि ये दोनों ऑब्जेक्ट का एक दूसरे के सापेक्ष वेग शून्य है, अर्थात हर स्थिति में दोनों के बीच की जो दूरी होगी वह समय के अनुपात में, समय के रेस्पेक्ट में यह दोनों सेम होगा, अर्थात दोनों लाइन पैरेलल होंगी और दोनों एक दूसरे को कट नहीं करेंगे, माने क्रॉस नहीं करेंगे। अब इसकी दूसरी स्थिति है कि जब दोनों वस्तुएँ असमान वेगों से गतिमान हों, एक ही दिशा में जा रहे हैं लेकिन असमान वेग से। अब इस असमान में क्या हो सकता है कि ए का वेग बी से अधिक हो सकता है, या यह भी हो सकता है कि ए का वेग बी से कम भी हो सकता है। तो पहली स्थिति है कि V vector V A is greater than V B, यानी पहले ऑब्जेक्ट का वेग जो है अधिक है दूसरे से, तो V A B equals to V A vector V A minus vector V B, और दूसरे के लिए vector V B A equals to vector V B minus vector V A.
अब यहाँ पर आप अगर इस ग्राफ से देखें तो ये इसकी जो है समय एक्सिस है और ये है इसका पोजीशन। तो ए, ये जो नीली लाइन आप देख रहे हैं, पर्पल लाइन, यह ए के लिए है। तो इसकी पोजीशन हो गई एक्स ए पर स्टार्टिंग है और ये जो भी इसकी स्पीड है उस स्पीड से आगे की तरफ जा रहा है। दूसरे स्थिति में यह जो बी दिखाया गया है इसकी पोजीशन है यहाँ पर एक्स बी, अब यह जो है इस दिशा में जा रहा है। तो अब यह कहा गया कि ए की स्पीड अधिक है और बी की स्पीड कम है। तो इसका मतलब है कि दोनों एक दूसरे को, दोनों एक दूसरे को कहीं न कहीं कट करेंगे, अर्थात मिलेंगे। तो जहाँ मिलेंगे, ये देखिए जैसे ये आगे की तरफ जा रहा है और ये भी आगे की तरफ जा रहा है, तो एक पोजीशन ऐसी आएगी एक पर्टिकुलर टाइम पर यह एक दूसरे को क्रॉस करेंगे, अर्थात मिलेंगे। लेकिन जब जो है V A is less than V B होगा, ए की वेलोसिटी कम है और बी की वेलोसिटी अधिक है, तो देखिए ए की वेलोसिटी अगर कम है तो ये कम स्पीड से आगे की तरफ बढ़ेगा, बी की वेलोसिटी अधिक है तो यह अधिक स्पीड से आगे की तरफ बढ़ेगा। तो दोनों के बीच की दूरी, जो सापेक्षिक दूरी है, यह दूरी जो है समय के साथ बढ़ती जाएगी, अर्थात इस स्थिति में यह दोनों एक दूसरे से मिलेंगे नहीं। लेकिन इस पहली स्थिति में जो V A is greater than V B है, इसमें दोनों ही एक दूसरे को एक पर्टिकुलर समय पर, टाइम पर एक दूसरे को कट करेंगे। तो यही कहा गया है कि दोनों वस्तुओं का एक दूसरे के सापेक्ष दूरी घटेगी और एक बिंदु पर मिलेंगे और तत्पश्चात उसके बीच की दूरी बढ़ेगी। ये पहले स्थिति के लिए था। लेकिन दूसरे स्थिति में क्या है? दूसरे स्थिति में है कि यह दोनों एक दूसरे को कभी भी कट नहीं करेंगे, अर्थात एक दूसरे से मिलेंगे नहीं। अब इसकी दूसरी स्थिति, जब दोनों वस्तुएँ विपरीत दिशा में गतिशील हों। अभी जो हमने देखा उसमें दोनों एक ही दिशा में गति कर रहे थे, ये दोनों विपरीत दिशा में, यानी एक अगर आगे की तरफ आ रही तो दूसरी उसी की तरफ आ रही है। अब इस स्थिति में क्या होगा कि वस्तु ए का वेग बी के सापेक्ष, तो V A B equals to V A minus, यह एक ही दिशा में आप लेंगे तो वी ए की दिशा में अगर इसको आप धनात्मक लेते हैं, पॉजिटिव लेते हैं, तो वी बी उसके अपोजिट है तो इसकी दिशा हो जाएगी माइनस, तो ये हो जाएगा माइनस वी बी और माइनस माइनस प्लस, अर्थात V A plus V B. तो आप ये कह सकते हैं कि जब दोनों वस्तुएँ विपरीत दिशा में गतिशील होंगी तो पहले वस्तु की दूसरे वस्तु के सापेक्ष वेग बढ़ जाएगा, अर्थात दोनों के वेगों का योग होगा। इसी तरह से वस्तु बी का वेग ए के सापेक्ष V B A equals to V B minus vector minus V A, तो ये भी हो जाएगा V B plus V A, अर्थात वेक्टर वी ए बी और वेक्टर वी बी ए मैग्नीट्यूड में दोनों बराबर होंगे। इसे आप ग्राफ से देखें, ये ए की पोजीशन है, ए जो है इस दिशा में जा रहा है। अगर हम यहाँ पर अपोजिट की बात करें तो यहाँ पर है कि दोनों एक दूसरे की तरफ आ रहे हैं, तो दोनों एक दूसरे की तरफ आ रहे हैं तो ए आगे की तरफ ही जा रहा है और फिर ये बी नीचे की तरफ आ रहा है। तो एक पोजीशन यहाँ पर ऐसी मिलेगी जहाँ पर एक पर्टिकुलर समय पर, टाइम पर ये दोनों एक दूसरे से मिलेंगे और आगे की तरफ बढ़ जाएँगे। तो पहले इन दोनों के बीच की दूरी आपस में क्या होगी, घटती जाएगी और एक स्थान पर ये मिलेंगे, मिलने के बाद फिर इसकी दूरी जो है आपस में बढ़ती जाएगी। तो आप ये देख रहे होंगे कि समय अक्ष पर बी जो है एक बार पुनः कट करेगा, एक बार पुनः जो है ये इस एक्सिस को कट करेगा और आगे की तरफ बढ़ जाएगा। परस्पर झुके दो गतिमान पिंडों के आपेक्षिक वेग। अभी तक तो हमने देखा कि एक सीधी रेखा में ही अगर गतिमान है, वह समान दिशा में है या फिर विपरीत दिशा में है, तो उसके लिए हमने फाइंड किया। अब यहाँ पर आप देखेंगे कि relative velocity of two moving bodies inclined at an angle, किसी पर्टिकुलर एंगल पर जो है अगर झुके हुए हैं तो उनका जो सापेक्षिक वेग या आपेक्षिक वेग होगा वह कितना होगा। तो एक वेक्टर वी ए वेग का और दूसरा जो है वी बी, दोनों के बीच एंगल है थीटा। अब आप इसे जो है इस फिगर के थ्रू बनाए, कैसे बनाएँगे, तो पहले हम वी बी को दिए गए मैग्नीट्यूड डायरेक्शन में खींच लेंगे। फिर थीटा कोण पर आप देख रहे होंगे ओ क्यू, ओ क्यू को ये हम खींच लिए। ओके, अब क्या करना है आपको कि हम यहाँ पर क्या फाइंड कर रहे हैं, वी ए बी। तो वी ए बी का मतलब हो गया कि velocity of object A with respect to B, जिसके रेस्पेक्ट में हम फाइंड करते हैं उसका अपोजिट वेक्टर खींच लीजिए। तो यहाँ पर हम बी के रेस्पेक्ट में निकाल रहे हैं, तो जो वी बी वेलोसिटी का है इसके अपोजिट हमने सेम मैग्नीट्यूड का जो है खींच लिया। अब ये हो गया माइनस वी बी। अब आप जो है ओ क्यू और O P dash, O Q means vector V A और O P dash minus vector V B. अब इसके बीच में कोण कितना बनेगा, तो यह एक स्ट्रेट लाइन हो रही है तो टोटल एंगल हो गया 180 डिग्री। अब इसमें से थीटा डिग्री माइनस हो गया तो एंगल कितना बचा, अब ये देखिए यहाँ से जो एंगल है ये एंगल हो गया 180 माइनस थीटा। अब यहाँ पर वेक्टर वी ए और माइनस वी बी इन दोनों के बीच हम रिजल्टेंट फाइंड करेंगे। तो आपेक्षिक वेग के लिए अभी हो गया कि V A B equals to under root V A square, जैसे आप R equals to under root A square plus B square plus two A B cos theta कहते थे, ठीक वैसे ही यहाँ पर under root V A square plus V B square plus two V A V B cos और थीटा की जगह पर हो गया 180 eighty minus theta. Cos 180 minus theta equals to क्या होता है? माइनस कास थीटा। अगर आप ए सी टी एस रूल से देखें तो यह 180 में से अगर घटाएँगे तो दूसरे क्वाड्रेंट क्वाड्रेंट में पड़े, फ़र्स्ट सेकेंड सेकेंड क्वाड्रेंट में पड़ेगा, और जब सेकेंड में पड़ेगा तो उसमें साइन की वैल्यू पॉजिटिव होती है, तो कास क्या होगा? निगेटिव, तो यह जाएगा माइनस कास थीटा। तो V A square plus V B square minus two V A V B cos theta, ये हो गया वी ए बी, यानी इसका मैग्नीट्यूड निकल गया। अब इसका जो रिजल्टेंट है, जो रिजल्टेंट ओ आर है, जिसको कि हम वी ए बी कह रहे हैं, यह पहले वेक्टर अर्थात वी ए के साथ बीटा कोण बना रहा है। ये देखिए वी ए के साथ बीटा कोण बना रहा है। तो जब बीटा कोण बना रहा है तो tan beta equals to formula क्या होता था? बी साइन थीटा। तो बी की जगह पर हो गया V B sine 180 minus theta upon A plus B cos theta. तो ए की जगह पर वी ए प्लस बी की जगह पर V B cos 180 minus theta. Sine 180 minus theta equals to sine theta और cos 180 minus theta equals to minus cos theta. तो tan beta equals to V B sine theta upon V A minus V B cos theta. ये इसके रिजल्टेंट के लिए फार्मूला हो गया। अब इसके कुछ स्पेशल केसेस हैं, जैसे जब दोनों पिंड एक ही दिशा में सीधी रेखा में गतिमान हो, तो जब सीधी रेखा में गतिमान है तो इसका मतलब क्या हुआ? थीटा बराबर ज़ीरो। जब थीटा बराबर ज़ीरो तो जो फार्मूला है V A B equals to under root V A square plus V B square minus two V A V B cos theta, तो ये हो गया कास ज़ीरो, कास ज़ीरो की वैल्यू वन, कास ज़ीरो की वैल्यू वन, तो इस तरह से हो गया V A square plus V B square minus two V A V B. अब ये आप देख रहे होंगे कि ए प्लस बी का होल स्क्वायर यानी ए माइनस बी का होल स्क्वायर के बराबर है, तो A minus B that is V A minus V B का होल स्क्वायर, और ये अंडर रूट में है तो रूट हट गया इसका, अब ये हो गया V A B equals to V A minus V B, जो कि स्ट्रेट लाइन के लिए आपने सीधे अभी देखा था। जब दोनों पिंड एक दूसरे के विपरीत दिशा में सीधी रेखा में गतिमान हो, मतलब कि स्ट्रेट लाइन मोशन में है लेकिन दोनों एक दूसरे के विपरीत, अर्थात थीटा की वैल्यू 180 डिग्री, तो V A B equals to under root V A square plus V B square minus two V A V B cos one eighty minus theta. अब कास 180 माइनस थीटा की वैल्यू कितनी होगी? माइनस वन, और यहाँ माइनस पहले से है तो माइनस माइनस क्या हो गया? प्लस, तो V A square plus V B square plus two V A V B. अब जो है ये A square plus B square plus two A B के फॉर्म का है, that is V A plus V B का होल स्क्वायर, और फिर रूट से बाहर निकालेंगे तो आ जाएगा V A plus V B. तो इससे भी आपने ये देखा कि अगर दोनों एक ही दिशा में गतिमान है तो जो RELATIVE VELOCITY होती है वह एक दूसरे का डिफरेंस हो जाती है, और जब अपोजिट होते हैं तो उसका सम हो जाता है। अब आप इस पर एक दो न्यूमेरिकल क्वेश्चन करें ताकि कॉन्सेप्ट क्लियर हो जाए। तो ये देखें, किसी राजमार्ग पर पुलिस की कोई गाड़ी 30 किलोमीटर प्रति घंटा की चाल से चल रही है और यह उसी दिशा में 192 किलोमीटर पर आवर की चाल से जा रही चोर की कार पर गोली चलाती है। यदि गोली की नालमुखी चाल 150 मीटर प्रति सेकंड हो तो चोर की कार से गोली किस चाल से टकराएगी? अब क्वेश्चन तो आप समझ ही गए होंगे। ये पुलिस की गाड़ी है और ये चोर की गाड़ी है। पुलिस की गाड़ी चल रही है 30 किलोमीटर प्रति घंटा की चाल से और चोर की गाड़ी एक सौ बानवे किलोमीटर प्रति घंटा की चाल से। तो क्या दौड़ा के पुलिस पकड़ पाएगी? तो पकड़ नहीं पाएगी तो क्या होगी, फायरिंग तो करेगी ना। अब फायरिंग करेगी तो देखें क्या होता है। जो पुलिस की गाड़ी से ही जो है ये बंदूक से जो है चलाई जा रही है। तो यहाँ पर देखिए क्या क्या लिया गया है कि पुलिस की गाड़ी का वेग VP, P stands for police, तो 30 किलोमीटर पर आवर। अब यहाँ पर मीटर पर सेकंड में है इसलिए किलोमीटर पर आवर को हम मीटर पर सेकंड में कन्वर्ट कर लेंगे। तो 30 into five by eighteen multiply के बाद आ गया twenty five by three metre per second. चोर की गाड़ी का V T, T, T stands for thief, तो 192 किलोमीटर पर आवर, तो 192 इंटू फाइव बाई एटीन तो one sixty by three metre per second. और गोली की नालमुखी जो मजल स्पीड है, मजल स्पीड, तो इसलिए इसको वी एम दिया गया है, इक्वल्स टू 150 मीटर पर सेकेंड। अब देखिए गोली का जो प्रभावी वेग होगा वह कितना होगा, यह जो है गाड़ी पर से ही चलाई जा रही है, तो इसका मतलब है कि इसको और सहारा मिल गया तो वेलोसिटी क्या हो जाएगी, यहाँ पर बढ़ जाएगी। तो जब बढ़ जाएगी तो गोली का जो प्रभावी वेग होगा V B, B stand for bullet, equals to V P plus P M, अर्थात गाड़ी का जो वेग है वह और मजल स्पीड जो बुलेट का है दोनों सम हो जाएगा। तो ये हो गया twenty five by three plus one fifty, that is four seventy five by three metre per second. अब पूछा गया कि चोर की कार से गोली किस चाल से टकराएगी, तो गोली का चोर के कार के सापेक्ष आपेक्षिक वेग क्या होगा, V B T, B, B किसके लिए, बुलेट के लिए, टी थिप के लिए, तो इसके रेस्पेक्ट में तो V B T equals to V B minus V T. V B की वैल्यू कितनी है, यहां से देखें four seventy five by three, और वी टी की वैल्यू कितनी है, वी टी आपने फाइंड किया है वन सिक्सटी बाई थ्री, तो minus one sixty by three, तो ये आ गया 315 by three that is 105 metre per second. अर्थात जब यहाँ से गोली चलेगी तो वह किस वेग से इससे टकराएगी? 105 मीटर पर सेकेंड। दूसरा क्वेश्चन है, एक ट्रेन 40 किलोमीटर पर आवर की चाल से उत्तर की ओर गतिमान है, वायु 30 किलोमीटर पर आवर की चाल से पूर्व की ओर बह रही है, ट्रेन में बैठे यात्री को किस वेग से बहती हुई प्रतीत होगी? तो अब यहाँ पर आप देख रहे हैं कि एक जा रही है उत्तर की ओर, ट्रेन का वेग जो है V T, T stand for train, 40 kilometre per hour उत्तर की ओर, और वायु हवा का जो वेग है wind V W equals to thirty kilometre per hour, ये पूर्व की ओर है। उत्तर और पूर्व दोनों एक दूसरे के बीच में 90 डिग्री का कोण हो गया। यहाँ पर हमको आपेक्षिक वेग निकालना है, तो आपेक्षिक वेग निकालना है किसके लिए? वी डब्ल्यू टी। तो ट्रेन में बैठे यात्री को ट्रेन और वायु की आपेक्षिक वेग के बराबर बहती हुई प्रतीत होगी। तो हम यहाँ पर क्या फाइंड करें? हम यहाँ पर ये फाइंड करेंगे कि विंड का ट्रेन के सापेक्ष वेग, तो V W T equals to under root ये मैग्नीट्यूड ऑफ वी डब्ल्यू का square plus magnitude of V T का स्क्वायर। तो वी डब्ल्यू मीन्स ये देखिए 30 और ये 40, ये रख दिया तो ये आ गया 2500 that is 50 kilometre per hour. अब इसकी दिशा किधर से होगी? तो दिशा तो आप इसमें फाइंड कर सकते हैं कि दिशा किधर होगी। तो ये दिशा जो है आप फिगर बना करके ये उत्तर की ओर हो गया और ये पूर्व की ओर हो गया, तो पूर्व के लिए हम फिर ये लेफ्ट साइड खींचेंगे, इसकी दिशा फिर हो जाएगी इस तरफ से।